Follow up को एग्जैक्टली कैसे करते हैं? Follow up का मतलब क्या होता है? Follow up, follow up बहुत सुना होगा आपने। सेल्स के अंदर तो ये वर्ड बहुत ज्यादा जाना माना वर्ड है, ठीक है। सेल्स कहीं भी किसी भी, जैसे मैंने आज से पांच साल पहले, हाँ पांच साल हो गए होंगे, मैंने वोडाफोन कॉल सेंटर के अंदर काम किया था, वहां पे भी Follow Up होता था हर एक फील्ड के अंदर। चाहे कोई गाड़ी लेने जाओगे आप, चाहे कोई बाइक लेने जाओगे आप, आपका Follow Up किया जाता है और उन सेल्समैन को पता होता है कि Follow Up एग्जैक्टली होता क्या। मैं आपको बताना चाहता हूँ, Follow Up एक टेक्निकल शब्द तो है, बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता Follow Up है क्या। मैं आपको इसका सिंपल सा अर्थ समझाता हूँ। Follow Up का मतलब है doing what you said you will do. वो चीज करना जो आप ऑलरेडी कह चुके हो कि मैं ये काम करूंगा, उसको बोलते हैं Follow Up, ठीक है। अब Follow Up प्रोसेस कहां से कहां तक होता है? आपने जब से उसको इनवाइट किया है वहां से लेके जब तक उसकी क्लोजिंग होगी तब तक Follow Up को आपको कंसिस्टेंटली करते रहना पड़ेगा। आपको उसको बार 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 याद दिलाना है, बार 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 ठक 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 करना है कि हाँ मैं जिंदा हूं, मैं एग्जिस्ट करता हूं। आपको उसको याद दिलाना है कि हाँ एक ऐसा इंसान है जिसने मुझे ये business के बारे में बताया। ऑलराइट, तो Follow Up को एग्जैक्टली कैसे करते हैं? Follow Up को एग्जैक्ट मैनर में पहली चीज तो ये समझ लो, एक कहावत है हमारी, बहुत पुरानी कहावत है Network Marketing के अंदर कि fortune is in the follow up. आपकी जो किस्मत है, आपका जो भविष्य है, वो भविष्य और आपकी किस्मत Follow Up के अंदर ही छुपी हुई है। लेकिन लोग क्या करते हैं, ज्यादा से ज्यादा आगे दौड़ पीछे छोड़, आगे भागते चलेंगे, बहुत सारे प्रोस्पेक्ट्स को बताते चलेंगे, पीछे के जितने सारे प्रोस्पेक्ट्स खत्म होते गए कोई दिक्कत नहीं है, Follow Up नहीं करते। आपको आज से Follow Up सीखना है। Follow Up अगर करोगे तो गेम बदल जाएगा। ऑलराइट, तो पहला Follow Up कहां होता है? पहला Follow Up होता है जब आप उसको वीडियो भेज देते हो ना, या फिर आप वेबिनार के अंदर इन्वाइट करते हो। वेबिनार खत्म होने के बाद से आपका Follow Up शुरू हो जाता है, ठीक है। या फिर आप प्रेजेंटेशन मीटिंग के अंदर बुलाते हैं, प्रेजेंटेशन सेमिनार के अंदर बुलाते हैं, उसके बाद से आपका Follow Up शुरू हो गया। पहला Follow Up क्या होता है कि सामने वाले से पूछना है कि उसको प्रेजेंटेशन कैसा लगा। और हम गलती क्या करते हैं, उससे एग्जैक्टली डायरेक्टली जाके पूछ लेते हैं कि आपको कैसा लगा, क्योंकि बचपन से हमें यही आदत है, किसी को कोई खाना खिलाया तो हमने पूछा कैसा लगा, यही तो आदत है। तो ये सेम आदत आपको अपने business के अंदर नहीं करना है, ये बहुत बड़ी गलती होती है। क्वेश्चन के अंदर पावर तो होता है, बट कौन से क्वेश्चन पूछना है ये भी बहुत जरूरी है। अगर मैं सामने वाले से पूछता हूं कि आपको कैसा लगा, उसने वीडियो देखी, ठीक है, या फिर उसने प्रेजेंटेशन देखी, अब मैं उससे पूछता हूं कि कैसा लगा, सामने वाला क्या जवाब देगा? तीन जवाब है उसके पास, बहुत बढ़िया लगा, ठीक ठीक था, बेकार लगा, ठीक है। लेकिन मैं सवाल ऐसा पूछूंगा जिससे मैं उसके जवाब को वो डायरेक्शन दूं जो डायरेक्शन मैं देना चाहता हूं। अगर मैं उससे ये पूछता हूं कि आपको सबसे बढ़िया क्या लगा, क्या पूछा मैंने, आपको सबसे बढ़िया क्या लगा, सामने वाला क्या बोलेगा, जो उसको सबसे बढ़िया लगा।
क्या बुरा लगा उसकी तरफ तो मैं दिमाग लेके नहीं जा रहा उसका, उसको सीधा दिमाग को मैं डायरेक्शन दे रहा हूं कि आपको सबसे बढ़िया क्या लगा। या फिर अगर मैंने प्लान, प्रोडक्ट, प्रोफाइल सब कुछ समझाया हुआ है, ठीक है, प्रेजेंटेशन के अंदर, तो मैं उससे पूछूंगा कि आपको ज्यादा बढ़िया क्या लगा, आपको प्लान ज्यादा बढ़िया लगा या प्रोडक्ट ज्यादा बढ़िया लगा, ये या ये। ये नहीं पूछूंगा कि आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा, मैं आपसे ये पूछूंगा कि ये लगा या ये लगा। जैसे हम कपड़े लेने जाते हैं ना जब, तो आप अगली बार जाओगे आप नोटिस करना, सेल्समैन आपको बोलेगा सर ये वाली शर्ट पैक करूं या ये वाली शर्ट पैक करूं। ये नहीं पूछेगा कि आप लोगे कि नहीं लोगे, आपसे ये पूछेगा ये वाली पैक करूं कि ये वाली पैक करूं। सिमिलरली आपको सामने वाले से पूछना है, बहुत तगड़े रिजल्ट्स आएंगे कि आप इससे करोगे या इससे करोगे। सेम बिलिंग कराते टाइम पे आप पूछ सकते हो कैश करोगे क्रेडिट कार्ड से करोगे, क्रेडिट कार्ड से करोगे डेबिट कार्ड से करोगे, ऑप्शंस दो, करोगे कि नहीं करोगे ये नहीं पूछ रहे आपसे। कैश करोगे कि क्रेडिट कार्ड से करोगे, क्रेडिट कार्ड से करोगे कि डेबिट कार्ड से करोगे, दो ऑप्शन। आज करोगे कि कल करोगे, आज छह बजे बात करूं या नौ बजे बात करूं। ये है फॉलो अप का बहुत सटीक तरीका, ठीक है। आपको जब आप वीडियो भेज भी रहे हो, हर जगह पे इसको यूज करो आप। आप जब वीडियो भेज रहे हो तो सामने वाले से बोलो कि मैं आपसे कितनी देर में बात करूं, आपसे छह बजे बात करूं कि आठ बजे बात करूं, एग्जैक्टली बताओ कितनी बजे बात करूं आपसे। मैं छह बजे फ्री हूं और आठ बजे फ्री हूं, बाकी तो मेरे पूरे स्लॉट जो है वो बिजी हैं। सामने वाले से पूछो, सामने वाला दोनों में से कोई एक चीज चूज करेगा कि आठ बजे। आप अगर ये पूछोगे ना कितने बजे बात करूं, सामने वाला बोलेगा मैं आपको सोच के बताता हूं, मैं आपको अपने आप बता दूंगा, मैं आपको कॉल करता हूं। लेकिन अगर आपने ये पूछा कि मैं छह बजे बात करूं या आठ बजे बात करूं, सामने वाला क्या बोलेगा, आठ बजे, आठ बजे करते हैं। ज्यादातर केसेस में दूसरा ऑप्शन चूज करेगा, आठ बजे करते हैं, ठीक है ना। आपने क्या किया, आपने उससे अपॉइंटमेंट ले ली। अब आप आठ बजे, आपका हक बनता है कि आप सामने वाले को परेशान करो कि हाँ भाई वीडियो देख ली। यही तो है फॉलो अप, इससे ज्यादा क्या है फॉलो अप के अंदर। Follow up exactly doing what you said you will do. और याद रखना, हर एक कॉल को खत्म करने से पहले अगली कॉल का अपॉइंटमेंट फिक्स होना चाहिए। जब तक मेरी अगली कॉल शेड्यूल नहीं हो जाएगी, जब तक मैं ये नहीं पूछ लूं कि अगली बार आपसे बात कब करूं, हर बार जब हम कॉल पे बात करेंगे तो कुछ ना कुछ उसको कॉल टू एक्शन देंगे। जैसे कॉल पे बात कर रहा हूं, पहली बार वीडियो देखने के लिए बोलूंगा कि ये वाली वीडियो देख, दूसरी बार उसको ट्रेनिंग की वीडियो देखने के लिए बोलूंगा, और उससे एग्जैक्टली टाइम ले लूंगा कि मैं आपको अगला कॉल कब करूं, अगली बार बात कब करें। चाहे अगर मीटिंग कर रहे हो तो ये पता लगा लो मीटिंग से उठने से पहले आप ये पता लगा लो कि अगली बार हम कब मिल रहे हैं, थर्सडे मिल रहे हैं या सैटरडे मिल रहे हैं। ये सारी चीजें आपको मीटिंग से उठने से पहले आप डिसाइड कर लोगे, और इसी को बोलते हैं एग्जैक्टली फॉलो अप। अब एक बात और समझो, कोई भी इंसान ना तुरंत डिसीजन, बहुत कम लोग होते हैं ऐसे जो तुरंत डिसीजन ले ले, इमीडिएटली डिसीजन ले ले। लोगों को डिसीजन लेने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे आप भी कोई महंगी चीज खरीदने जाओगे, मान लो एक बाइक खरीदने जाओगे, आप एक बार में डिसीजन नहीं लेते, आप एक बार, दो बार, तीन बार विजिट करोगे शोरूम को, ट्राई करोगे, फीचर्स देखोगे, आपका सेल्समैन जो है आपको अच्छे तरीके से समझाएगा, ये भी फील करो सर, सर ऐसा लगेगा आपको जब आप घूमोगे, ये वाला फीचर भी है। फिर आप धीरे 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 मूड बनाते हो कि चलो भाई मेरे को इसको खरीदने का है, समझ गए। तो अभी क्या है, आपको भी अपने प्रोस्पेक्ट को बार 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 फॉलो अप करना पड़ेगा, तब जाके सामने वाला डिसीजन लेगा। एटलीस्ट तीन से चार बार, एटलीस्ट तीन से चार बार आपको एक्सपोजर देने पड़ेंगे। अब एक्सपोजर कैसे दोगे आप? आप बार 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 उसको कंपनी के इवेंट्स के अंदर बुलाओ ना। आपकी कंपनी का कोई इवेंट होता होगा या आपके अपलाइंस कुछ वेबिनार्स थ्रो करते होंगे, आपको डेली बेसिस पे वेबिनार्स के अंदर इन्वाइट करना है सामने वाले इंसान को। दो बार, तीन बार, चार बार जब वो बार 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 आएगा ना, वो अपने आप धीरे धीरे कन्वर्ट होना शुरू कर देगा। वो अपने आप उसका मन होने लग जाएगा कि यार मेरे को ये वाला काम करना है।
आप बोलो चाहे मत बोलो, वो आपको बोल देगा कि मेरे को बताओ ज्वाइन कैसे करना है, काम शुरू कैसे करना है, समझ गए। तो आप अगर आपके वेबिनार्स भी नहीं होते तो क्या करो, आपकी कंपनी को कुछ वीडियोस अवेलेबल होंगे यूट्यूब के ऊपर, आप खुद उन वीडियोस को देखो और थोड़े थोड़े टाइम पे कुछ वीडियोस उनको शेयर करते रहो और उनको बोलो कि ये वाली वीडियो कंप्लीट करो, फिर उसके बाद बात करते हैं, ये वीडियो के अंदर आपको मजा आ जाएगा, फिर उसके बाद बात करते हैं। आपको क्या करना है, सामने वाले को कम से कम चार से पांच बार एक्सपोजर देना है, ठक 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 नॉक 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 करोगे तब गेम आपका बहुत बढ़िया हो जाएगा। इसके बाद एक बहुत बड़ी गलती बता रहा हूं जो बहुत सारे लोग करते हैं जब वो फॉलो अप करने वाले होते हैं ना, तो बहुत बड़ी गलती है जो हर एक इंसान करता है। मैंने बहुत पहले इस बात को समझ लिया था और मैंने उस गलती से अपने आप को बचा लिया, जिससे मेरा business बहुत ज्यादा बढ़ा। अब आपको वो गलती के बारे में बताने वाला हूं। हम गलती क्या करते हैं, जब भी हम कॉल करते हैं ना प्रोस्पेक्ट को, तो सीधा सीधा हम प्रोफाइल प्रोडक्ट प्लान से बाहर निकलते नहीं, हम सिर्फ कंपनी के बारे में बात करते हैं, हम सिर्फ अपनी अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करते हैं, हम सिर्फ अपने business के बारे में बात करते हैं। जबकि आप ये भूल क्यों जाते हो कि आप एक इंसान भी हो, आप एक इंसान हो, सामने वाला एक इंसान है, रोबोट थोड़ी हो कि आपको फीड कर दिया गया कि यही बातें करनी और यही बातें आप जाके, मतलब इधर से आप ले रहे हो उधर जाके आप उल्टी कर रहे हो, ऐसा गलती नहीं करनी। सामने वाला एक इंसान है, मैं एक इंसान हूं, मेरे को जब भी कॉल करूंगा मैं तो मैं एक रिलेशन बनाऊंगा और बेहतर। मैं लास्ट टाइम मेरी क्या बात हुई थी उससे, वहां से शुरू कर सकता हूं, नॉर्मली उससे बात कर सकता हूं। एंड में अगर मुझे कोई मैसेज छोड़ना हो कि आप अगले इवेंट के अंदर आ जाओ, आप अगले वेबिनार के अंदर आ जाओ, एंड में, ठीक है। रिलेशन बिल्डिंग कहां से शुरू हो चुकी है, जब प्रेजेंटेशन देना था, जब पहली बार कॉल पे बात हुई थी, तभी से मेरी रिलेशन बिल्डिंग शुरू हो चुकी है। मैंने नीड आइडेंटिफाई करना सीख लिया है। अब उसके बाद मैं उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर बात करूंगा जिनके बारे में मुझे ऑलरेडी उस इंसान के बारे में पता है। अब ये सारी बातें अगर दिमाग के ऊपर से बाउंस कर रही है ना, तो इसका मतलब है मार्केटिंग एक्सपर्ट सीरीज को आपने नहीं देखा है तरीके से, आपको पहले सीरीज को जाके देखना चाहिए। आई बटन का लिंक आई बटन पे भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मिल जाएगा। सीरीज को देखोगे हर एक चीज समझ आ जाएगी, जो भी मैं बोल रहा हूं वो एक एक चीज आपको समझ आने लग जाएगी। ऑलराइट, तो सामने वाले का जो उसका इंटरेस्ट है ना, उससे भी हम बात शुरू कर सकते हैं, जो उसका पैशन है उससे भी हम बात शुरू कर सकते हैं, क्या उसकी लाइफ में चल रहा है उससे भी बात शुरू कर सकते हैं, उसका पेन पॉइंट क्या है उससे भी बात शुरू कर सकते हैं। नॉर्मली हमने बात शुरू करनी है, जैसे हम नॉर्मली दोस्तों से बात करते हैं वैसे दोस्तों से बात करनी शुरू करनी है, उसी इंसान से दोस्त बनाना है उसको, पहले रिलेशन बनाएंगे, बाद में प्रोडक्ट बिकेगा, अपने आप बिकेगा, कंपनी में ज्वाइन भी करेगा। कई बार क्या होगा, आप नहीं बोलोगे, सामने वाला बोलेगा कि भैया मेरे को ज्वाइन करवाओ, कब करवा रहे हो। आपको नॉर्मली उनसे बात करना है, टच में रहो, टच में रहो, ठीक है, बस। अब एक और बहुत जबरदस्त तरीका बताऊंगा, अगली वीडियो में बताऊं या यहीं बता दूं? यहीं बताता हूं, चलो। अगला एक तरीका और है बहुत जबरदस्त फॉलो अप करने का, जहां पे आप चिपकोगे भी नहीं और सामने वाले का फॉलो अप भी हो जाएगा। वो क्या है, हर इंसान व्हाट्सएप यूज करता है आज के टाइम पे, आप भी यूज करते हो, मैं भी यूज करता हूँ, हर हर एक इंसान जो आपके साथ जुड़ा हुआ है वो व्हाट्सएप यूज करता है। व्हाट्सएप पे एक फीचर है बड़ा प्यारा सा, स्टेटस डालने का। जब आप स्टेटस डालोगे ना तो आप सामने वाले को कुछ भी नहीं बता रहे, बस सामने वाले को दिखा रहे हो कि आपकी जिंदगी कैसी है। स्टेटस डलते हैं चार तरह के, एक डलती है आपकी खुद की लाइफस्टाइल की, कहीं घूमने गए हो, कहीं बहुत बढ़िया खाना खाया है आपने, या फिर कहीं अपने दोस्तों के साथ मजे मार रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, स्टेटस डालो। स्टेटस डालोगे, जैसे मैं घूमने जाता हूँ तो मैं हमेशा डालता हूँ, और स्पेशली आपको एक बात बताऊँ, टॉप सीक्रेट, इधर आओ सुनो।
लोगों को आप ऐसे कर सकते हो जैसे अभी इसने ज्वाइन किया, चार लोगों ने अभी ज्वाइन किया आपके साथ पिछले दो दिन के अंदर। अब क्या करो, ओनली देम करके एक स्टेटस पे सेटिंग होती है ओनली देम, जिससे क्या होगा उन्हीं चार लोगों को स्टेटस दिखेगा, ठीक है। ओनली देम करके आपको जो स्टेटस डालना है अपने बारे में, क्योंकि उन लोगों को आपके बारे में नहीं पता हो सकता है, आपने पास्ट में जो भी काम किया उन लोगों को दिखाओ। फिर अगले दस दिन बाद चार लोग और ज्वाइन करते तो उनको स्पेशली करके फिर वही सेम स्टेटस रिपीट करके डाल दो। जैसे मैं कहीं घूमने गया, घूमने जाने के बाद मैंने वो स्टोरीज सेव कर ली अपने पास कहीं एक फोल्डर के अंदर डाल दिया। अब मैं टाइम टू टाइम डालता रहूंगा, next trip is to Andaman and Nicobar, next trip is to Manali, next trip is to जहां भी जाने वाली होगी। If you want to qualify these trips for free just DM me. सामने वाले बहुत सारे लोग जो आपके साथ नए ऐड होते चले जाएंगे ना, प्रोस्पेक्टिंग तो आप कर ही रहे हो, तो जब ऐड होते चले जाएंगे बहुत सारे लोग आपसे पूछेंगे कि भाई ये क्या काम है, करते क्या हो तुम। एक लाइफस्टाइल की स्टोरी हो गई, दूसरी आपकी अर्निंग की स्टोरी हो गई, आपकी अर्निंग हो चाहे आपके स्पॉन्सर्स की अर्निंग हो, आपके अपलाइंस की अर्निंग हो, उनकी अर्निंग की स्टोरी डाल सकते हो। तीसरा सोशल अप्रूवल, सोशल अप्रूवल मतलब किसी इंसान ने अगर आपको कोई तारीफ करी है या किसी इंसान ने कोई मतलब आपके किसी business के बारे में भी तारीफ करी है तो उनकी कुछ वीडियोस क्लिपिंग्स मिल जाएंगी या फिर कुछ चैट के स्क्रीनशॉट्स मिल जाएंगे, वो आपको रेगुलर बेसिस पे डालना है। इस तरह की स्टोरीज जब आप अपडेट करोगे ना, ये समझ लो गेम चेंजर है ये चीज है, गेम चेंजर है ये। इसके बाद एक और काम कर सकते हो, ब्रॉडकास्ट बना लो एक। ब्रॉडकास्ट कैसे बनता है? ब्रॉडकास्ट बनाने का पूरा तरीका मैंने already WhatsApp lead generation automation वाले वीडियो के अंदर बता रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, आपको आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे जाके देख लेना, आपको ये भी समझ आ जाएगा कि व्हाट्सएप से कैसे लीड जनरेट करते हैं और सैकड़ों हजारों लीड जनरेट कर सकते हो व्हाट्सएप से। आपको आई बटन पे लिंक दे दूंगा मैं। ऑलराइट, अब आपको ब्रॉडकास्ट बनाना है। ब्रॉडकास्ट बनाने के बाद डेली मैसेज मत करो, डेली करोगे तो स्पैम हो जाएगा। आप कुछ कुछ दिनों पे, तीन दिन पे, चार दिन पे, तीन दिन पे, चार दिन पे कुछ मोटिवेशनल कोट्स उठा के भेज सकते हो। मोटिवेशनल कोट अगर नहीं भी भेजना, आप क्या कर सकते हो, अपने कोई भी लीडर हो आपके, आप, आपके कंपनी के अंदर कोई बहुत बढ़िया लीडर हो, उनके कुछ रील्स डेली बेसिस पे जो मोटिवेशनल रील्स हो, जो सक्सेस के ऊपर बात हो रही हो, जिसके अंदर कामयाबी की बात हो रही हो, जो थोड़ा इंस्पायर करती हो, इस तरह के रील्स उठा के भेज दो, इस तरह के कोट्स उठा के भेज दो तीन दिन पे, चार दिन पे, ठीक है। रोज मत करना, आराम आराम से थोड़े थोड़े दिनों पे। क्या करना है बेसिकली, हमें उन्हें ठक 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 ठक, मैं हूं, हेलो, मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, बस याद दिलाना है कि हाँ एक ऐसा इंसान है जिसने मुझे इस business के बारे में बताया था। कई बार क्या होता है कि लोगों को ना तुरंत डिसीजन नहीं लेना होता, लेकिन आपको ये बात समझनी है कि हर किसी का कोई ना कोई ऐसा दिन आता है जहां पे उसको सोचने की मजबूरी हो जाती है कि मुझे कुछ दूसरा काम देखना चाहिए। अब उसका कब वो दिन आएगा आपको नहीं पता। आपको क्या करना है, सामने वाले के टच में रहो, टक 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 करते रहो, उसको याद दिलाते रहो कि हाँ मैं एग्जिस्ट करता हूं, जब भी तेरे को नीड होगी तो अपने आप आ जाना। रोज मैसेज करोगे इरिटेट हो सकता है, दो तीन दिन पे करोगे किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, वो अपने आप समझ जाएगा कि हाँ ये इंसान बहुत ज्यादा मोटिवेटेड रहता है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव रहता है और इसके साथ बात करने में मुझे भी मजा आता है, वो आपके साथ बात भी करेगा। एक और काम कर सकते हो Follow Up करने के लिए, हर एक इंसान को पसंद है कि एप्रिसिएशन मिले, उसको अप्रिशिएट होना हर किसी को पसंद है। अगर मैं आपसे मिलता हूं और आपको मैं देख के बोलता हूं कि यार आपने जो शर्ट पहन रखी है ना, जबरदस्त शर्ट है, आपको कितना अच्छा लगेगा, आप खुद सोचो, आप कमेंट करके बताओ आपको अच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा।
बिल्कुल अच्छा लगेगा। तो आपको क्या करना है, हर एक इंसान जो स्टोरीज डालते हैं ना, कोई भी इंसान स्टोरी डालता है ना, अपडेट करता है, तो उसको तारीफ चाहिए, उसको अच्छा दिखना होता है तभी वो कुछ स्टोरी पे डालता है, उसको अच्छा लगता है तभी वो स्टोरी पे डालता है, लेकिन कोई इंसान उसको अप्रिशिएट नहीं करता। आप क्या करो, आप दो दिन पे तीन दिन पे लोगों को अप्रिशिएट क्या करो उसके स्टोरी को देख के। स्टोरी को देखा, कुछ नहीं करना, एक रिप्लाई भेज दो, ऐसे वाली इमोजी भेज दो, आंखों में दिल बन जाता है, ठीक है, वैसी वाली इमोजी भेज दो। आप सामने वाले के साथ कनेक्ट रहने के तरीके और बहाने ढूंढो, अप्रिशिएट करोगे, इससे बढ़िया तरीका कोई है ही नहीं। सामने वाला खुले दिल से आपका स्वागत करेगा, ठीक है। थोड़े थोड़े टाइम पे आप उसको अप्रिशिएट करते रहो, सामने वाला आपके साथ कनेक्टेड रहेगा। जब भी जरूरत पड़ेगी आप तुरंत उसको क्लोज कर सकते हो। जब भी बात करते हो तो मैंने आपको बता दिया, सीधा business पे बात नहीं करनी, नॉर्मल लाइफ से बात शुरू करनी है, दोस्तों की तरह बात करनी है। एंड में आप अपना मैसेज बिल्कुल छोड़ सकते हैं। इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। अगली वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं अगेन कि आपको अपनी team को ट्रेन कैसे करना है, जो लोग आपके साथ ज्वाइन हो जाते हैं उनकी ट्रेनिंग आप कैसे करोगे ताकि वो एक लीडर के अंदर कन्वर्ट हो जाए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई अपनी पूरी team के साथ शेयर कर देना, सो that उनको प्रोफेशनल तरीका पता लग जाए फॉलो अप करने का, ताकि आपका business बहुत स्मूथली बढ़ने लग जाए। अगर ये वीडियो पे पहली बार आए हो, चैनल पे पहली बार आए हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। अगली वीडियो जैसे मेरी अपलोड होगी आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक करना मत भूलना, कमेंट करके मुझे बताना कौन सा पार्ट सबसे बढ़िया लगा और क्या सीखना चाहते हो आप, ये सारी चीजें मुझे बता सकते हो आप कमेंट करके। मैं मिलता हूं अगली वीडियो के अंदर। Till the time, play big, बड़ा।